नमस्कार, आप सुन रहे हैं Radio Hindustan और मैं हूं आरजे मंजू डालमिया कोलकाता से। Today is Couples Day:Pati-Patni, एक बनाया गया रिश्ता। पहले कभी एक दूसरे को देखा भी नहीं था, अब सारी जिंदगी एक दूसरे के ही साथ। पहले अपरिचित, फिर धीरे धीरे होने लगा परिचय, धीरे धीरे होने वाला हृदय स्पर्श, फिर नोक झोंक, फिर झगड़े, बोलचाल बंद, कभी जिद, कभी अहम का भाव, फिर धीरे धीरे बनती जाती प्रेम पुष्पों की माला, फिर एक जीवता, दो शरीर, एक आत्मा, एक दूसरे के बिना कुछ भी नहीं। वैवाहिक जीवन को परिपक्व होने में समय लगता है। धीरे धीरे जीवन में स्वाद और मिठास आती है। ठीक वैसे ही जैसे अचार जितना ही पुराना होता जाता है, उसका स्वाद उतना ही बढ़ता जाता है। Pati-Patni भी बिल्कुल इसी तरह एक दूसरे को अच्छी प्रकार जानने समझने लग जाते हैं। एक दूसरे को के लिए नए पुराने हो जाते हैं। वृक्ष बढ़ता जाता है, बेलें फूटती जाती हैं, फूल आते हैं, फल आते हैं, रिश्ता और मजबूत होता जाता है। धीरे धीरे बिना एक दूसरे के अच्छा ही नहीं लगता। उम्र बढ़ती जाती है, दोनों एक दूसरे पर अधिक आश्रित होने जाते हैं। एक दूसरे के बगैर खालीपन महसूस करने लगते हैं, जैसे मानो एक के बिना दूसरे का काम हो ही नहीं पाएगा। एक काम यदि करने भी चलो तो सोचते हैं कि अरे ये हो तो हम अब ये काम आगे बढ़ाएँ, और पुरुष सोचता है कि यदि वो होती तो वो ये काम आगे बढ़ाए तो और भी अच्छा होगा। फिर धीरे धीरे मन में एक भय का निर्माण होने लगता है, अरे ये चली गई तो मैं कैसे जीऊँगा, ये चले गए तो मैं कैसे जीऊँगा। एक दूसरे के लिए वो दोनों का महत्व बहुत ही बढ़ता ही जाता है। अपने मन में घुमड़ते इन सवालों के बीच जैसे खुद का स्वतंत्र अस्तित्व दोनों भूल जाते हैं, मानो दो जिस्म एक जान। ये ये इस धरती का सबसे अनमोल और पवित्र रिश्ता भी कह सकते हैं हम, क्योंकि दो अलग-अलग लोग अलग-अलग घर के, अलग-अलग जिंदगी के एक होकर के अब इतने एक दूसरे में रम जाते हैं कि एक दूसरे के बिना एक पल भी गुजारना मुश्किल हो जाता है। कैसा अनोखा रिश्ता है ना ये, कौन कहाँ का और एक बनाया गया रिश्ता, Pati-Patni।
वाह, बड़ा ही अनमोल, बड़ा ही प्यारा, बड़ा ही सुंदर रिश्ता। हैप्पी Couple's Day:Pati-Patni Ek Banaya Gaya Pyara Rishta सभी शादीशुदा जोड़ों को समर्पित। विवाह एक भरोसा है, समर्पण है। तारीफ उस स्त्री की जिसने खुद का घर छोड़ दिया, और धन्य है वो पुरुष <clears throat> जिसने अनजान स्त्री को घर सौंप दिया। Once again happy Couples Day:Pati-Patni Ek Banaya Gaya Pyara Rishta. इसी के साथ मैं लेना चाहूँगी विदा। नमस्कार, फिर मिलेंगे जल्दी।